हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। इंतजार खत्म, पीएम मोदी आज साढ़े बारह बजे रांची हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस को दिखाएंगे हरी झंडी। झारखंड से पश्चिम बंगाल जाने वाले रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी है, अब उनकी यात्रा और आरामदेह होने वाली है। शताब्दी एक्सप्रेस के बाद अब देश की सबसे आधुनिक और semi high speed train Vande Bharat express की सौगात मिलने जा रही है। यह ट्रेन झारखंड की राजधानी रांची को पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता से जोड़ेगी। हालांकि यह ट्रेन रांची से हावड़ा तक चलेगी। बेहद आरामदेह इस ट्रेन में आठ कोच होंगे। ट्रेन सात घंटे में रांची से हावड़ा की दूरी तय करेगी। दक्षिण पूर्व रेलवे रांची मंडल की ओर से यह जानकारी दी गई है। इसके मुताबिक ट्रेन संख्या जीरो बीस अंठानवे रांची हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन आज रविवार यानी 24 सितंबर 2023 को रांची से उद्घाटन के बाद प्रस्थान करेगी। वंदे भारत स्पेशल के रूप में यह ट्रेन हावड़ा तक चलेगी। रविवार को उद्घाटन स्पेशल ट्रेन दिन में साढ़े बारह बजे रांची से खुलेगी। हालांकि रांची हावड़ा, हावड़ा रांची वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का 27 सितंबर 2023 से नियमित परिचालन शुरू होगा। बीस नवासी आठ रांची हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन सप्ताह में छह दिन मंगलवार छोड़कर रांची से प्रस्थान करेगी। यह ट्रेन सात घंटे में रांची से हावड़ा की यात्रा तय करेगी। इस ट्रेन में वातानुकूलित चेयर कार के साथ कोच एवं वातानुकूलित एग्जीक्यूटिव चेयर कार के एक कोच समेत कुल आठ कोच होंगे। पश्चिम बंगाल के लिए यह चौथा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन होगा, जबकि झारखंड के लिए दूसरा। इससे पहले पटना से रांची के लिए जो है एक वंदे भारत एक्सप्रेस चल रही है। दुमका में आसमानी बिजली का कहर, फुटबॉल मैच के दौरान वज्रपात से दो लोगों की मौत, तीन घायल। दुमका जिले के हंसडीहा मिशन के पास फुटबॉल मैदान में हिरला मरांगबुरु क्लब द्वारा आयोजित फुटबॉल मैच के दौरान वहां लगाए गए तंबू में आसमानी बिजली गिरने से घटनास्थल पर दो दर्शकों की मौत हो गई, तीन लोग घायल हो गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार खेल के दौरान अचानक बारिश शुरू हो गई। मैच देखने के लिए दर्शक बारिश से बचने के लिए मैदान के समीप बने टेंट में शरण लेने लगे। इसी दौरान टेंट पर वज्रपात हो गया और टेंट के अंदर बैठे दो युवकों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि तीन युवक घायल हो गए। मृतक की पहचान हंसडीहा थाना क्षेत्र के जालवे निवासी शिवलाल सोरेन बत्तीस वर्षीय एवं मधुबन निवासी संतलाल हेम्ब्रम बीस वर्षीय के रूप में की गई है। घायलों में मधुबन के अनिल हांसदा, अनिल सोरेन व सोमरा सोरेन शामिल हैं। घटना की सूचना पर हंसडीहा थाना प्रभारी जितेंद्र साहू ने पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर घायलों को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सरैया हाट पहुंचाया। झारखंड और आसपास में मानसून सक्रिय, संथाल परगना और उससे सटे इलाकों में आज भारी बारिश की संभावना। पूरे राज्य में मानसून सक्रिय है, इसका असर पूरे राज्य में दिख रहा है। कई जिलों में भारी बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बनने वाला साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर झारखंड में देखने को मिल रहा है। इसकी वजह से इन दिनों मानसून सक्रिय है और लगातार झमाझम बारिश हो रही है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार अभी जो सिस्टम है वह आने वाले दो दिनों तक झारखंड और आसपास में सक्रिय रहेगा। हालांकि आज 24 सितंबर को इसमें थोड़ी कमी आएगी, लेकिन कई स्थानों पर भारी बारिश की चेतावनी है। हालांकि 25 सितंबर से इसमें ज़्यादा कमी आने की संभावना जताई जा रही है। इस दौरान मेघ गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है, इससे बचने की जरूरत है। आज 24 सितंबर को संथाल परगना और उससे सटे इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। वहीं मेघ गर्जन के समय किसान खेतों में ना निकले और सुरक्षित स्थान पर जाने की कोशिश करें। झारखंड में मिले dengu के सड़सठ और चिकनगुनिया के 48 मरीज। राज्य में dengu और चिकनगुनिया के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। बीते 24 घंटे में राज्य भर में dengu के 206 संदिग्ध मरीज मिले। इनमें सड़सठ में dengu की पुष्टि हुई है। सबसे ज्यादा पूर्वी सिंहभूम में 60 संदिग्ध मरीज मिले। इनमें 33 में dengu की पुष्टि हुई है। वहीं साहिबगंज में 38 संदिग्ध मरीजों ने जांच करवाई। इनमें 18 में dengu की पुष्टि हुई है। धनबाद में 18 संदिग्ध मरीजों में 12 में dengu की पुष्टि हुई है। हजारीबाग में एक, रामगढ़ में दो और जो है पश्चिमी सिंहभूम में dengu के एक मरीज मिले हैं। वहीं राज्य के दो जिले रांची और साहिबगंज में चिकनगुनिया के 48 संदिग्ध मरीज मिले हैं। साहिबगंज में 38 जबकि रांची में 10 संदिग्ध मरीज मिले थे। जांच के उपरांत सभी ने चिकनगुनिया की पुष्टि हुई। देवघर रिंग रोड के लिए 727 एकड़ भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया पूरी। मंत्रालय से पहले फेज में 50 करोड़ स्वीकृत। करीब पैंसठ किलोमीटर लंबी देवघर रिंग रोड की भूमि अधिग्रहण की सभी विभागीय प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। जिला भू अर्जन कार्यालय से कुल 727 एकड़ भूमि अधिग्रहण का कार्य पूरा कर National Highway Authority of India को भेज दिया गया है। भू अर्जन कार्यालय से केवल भूमि अधिग्रहण के लिए 202 करोड़ रुपए के मुआवजे का प्रस्ताव भेजा गया है। इसमें केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय द्वारा पहले फेज में 50 करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत कर दी गई है। शेष राशि दूसरे फेज में दी जाएगी। दुर्गा पूजा के बाद से रैयतों के पोर्टल के माध्यम से बैंक के खाते में सीधे मुआवजे की राशि का भुगतान शुरू किया जाएगा। एनएचएआई द्वारा इसकी सारी तैयारी कर ली गई है। CM hemant soren नहीं सिर्फ लिफाफा पहुंचा ईडी के दफ्तर, हाजिर नहीं होने का ये बताया कारण। भूमि घोटाला में पूछताछ के लिए शनिवार को CM hemant soren को ईडी के दफ्तर में पेश होना था, लेकिन सीएम पेश नहीं हुए। मिली खबर के अनुसार ईडी के दफ्तर जाने के बदले सीएम ने बंद लिफाफे में एक चिट्ठी भिजवाई है और ईडी के समन को हाईकोर्ट में चुनौती दी है। उन्होंने चिट्ठी लिखकर ईडी को बताया है कि वे सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर हाईकोर्ट चले गए हैं। अब कोर्ट का जो आदेश होगा उसके बाद ही कोई फैसला लेंगे। बता दें कि ग्यारह बजकर सात मिनट पर सीएम हेमंत ने ईडी के खिलाफ याचिका दायर की। दरअसल ईडी की ओर से चौथे बुलावे के रूप में सीएम को समन भेजा गया था। शनिवार को उनको ईडी के दफ्तर में पूछताछ के लिए उपस्थित होना था, लेकिन ईडी दफ्तर जाने के बदले सीएम के सलाहकारों ने उनको हाईकोर्ट जाने का परामर्श दिया। दायर याचिका में सीएम ने हाईकोर्ट से ईडी की प्रक्रिया पर रोक लगाने की गुहार की है। जानकारों की माने तो CM hemant soren ने हाईकोर्ट में ईडी की शक्तियों को चैलेंज किया है।
आंगनबाड़ी केंद्र में बच्चों को मिलने वाला भोजन में घोर अनियमितता। गिरिडीह के बेंगाबाद प्रखंड अंतर्गत बदवारा पंचायत के सहियारी गांव के आंगनबाड़ी केंद्र में बच्चों को मिलने वाला भोजन में सालों से घोर अनियमितता बरती जा रही है। इस आंगनबाड़ी केंद्र में सत्तर बच्चे का नामांकन है, वहीं प्रतिदिन मात्र 10 से 12 बच्चे की उपस्थिति रहती है। इतने कम बच्चों की उपस्थिति में भी बच्चों को पर्याप्त भोजन नहीं मिल पाता है। बच्चों को मिलने वाले भोजन में दाल चावल के साथ हरी सब्जी, अंडा, फल देना अनिवार्य है, लेकिन इस गांव के आंगनबाड़ी केंद्र में सालों से दाल चावल ही बच्चों को दिया जा रहा है। सत्तर बच्चे का नामांकन होने का फायदा उठाते हुए प्रतिदिन सभी बच्चे की उपस्थिति बताकर सभी बच्चे का राशन विभाग से लेकर गमन किया जा रहा है। सत्तर बच्चे का नामांकन होने का फायदा उठाते हुए प्रतिदिन सभी बच्चे की उपस्थिति बताकर सभी बच्चे का राशन विभाग से लेकर गबन का सिलसिला वर्षों से चल रहा है। वहीं सहियारी गांव के वार्ड सदस्य सुरेंद्र कुमार वर्मा प्रतिनिधि ने कहा है कि बच्चों को मिलने वाले भोजन में अनियमितता का यह मामला सालों से चलता आ रहा है। कई बार लोगों ने इसका विरोध भी किया है, लेकिन कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वहीं गर्भवती महिलाओं को मिलने वाला सूखा राशन भी समय पर नहीं दिया जाता है और जो दिया जाता है उसमें भी कटौती कर दिया जाता है। साइकिल से वंचित सरकारी स्कूल के छात्रों के खाते में भेजी जाएगी इतनी राशि। कैबिनेट के बाद विभाग ने योजना को दी स्वीकृति। झारखंड के एससी, एसटी तथा ओबीसी श्रेणी के छात्र छात्राओं के लिए खुशखबरी है। इन श्रेणी के जिन छात्रों को साइकिल नहीं मिली है उनके खाते में सरकार की ओर से चार हजार पाँच सौ रुपये शीघ्र जमा किए जाएंगे। ये सौगात उन्हीं छात्रों के लिए है जो सरकारी विद्यालयों में पढ़ते हैं। छात्रों के खाते में यह रकम डीबीटी के जरिए डाली जाएगी। कुल आठ लाख पंद्रह हजार छात्रों के खाते में यह रकम जाएगी। बता दें कि यह ऐसे छात्र हैं जिनको निविदा नहीं होने के कारण साइकिल नहीं मिल पाई थी। वित्त वर्ष 2020-21, 2021-22 और 2022-23 में विलंब के कारण निविदा नहीं निकाली जा सकी थी। अब इनमें से प्रत्येक वर्ष के लिए तय 122 करोड़ रुपए यानी तीन सौ छियासठ करोड़ रुपए छात्रों के खाते में ट्रांसफर की जाएगी। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद कल्याण विभाग ने इस पर अपनी मुहर लगा दी है। नक्सलियों ने लंबे समय के बाद खूंटी में दी धमक, सुदूरवर्ती क्षेत्र में चिपकाए पोस्टर। जिले के सुदूरवर्ती इलाके दक्षिणी अड़की और सिंजुड़ी व मुचिया बाजारटांड़ में प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी ने पोस्टरबाजी की। पोस्टरबाजी कर संगठन ने लंबे समय के बाद उपस्थिति दर्ज कराई है। मालूम हो कि 21 सितंबर से 27 सितंबर तक माओवादियों के द्वारा वर्षगांठ मनाई जा रही है। बैनर में वर्षगांठ क्रांतिकारी उत्साह एवं दृढ़ संकल्प के साथ मनाने का निवेदन किया गया है। बता दें कि दक्षिणी अड़की सहित अड़की प्रखंड के कई गांव पूर्व से नक्सल प्रभावित रहे हैं, लेकिन हार्डकोर नक्सली कुंदन पहान एवं जो है बोयदा पहान के आत्मसमर्पण और गुरवा लोहारा की गिरफ्तारी के बाद क्षेत्र की परिस्थितियां बदली थी और धीरे धीरे जनजीवन सामान्य होने लगा था। लेकिन दक्षिणी अड़की के पश्चिमी सिंहभूम से सटे सीमावर्ती क्षेत्र में पोस्टरबाजी से ग्रामीणों के बीच फिर एक बार दहशत का माहौल बना है।
चक्रधरपुर में आवारा कुत्तों ने दो दर्जन से अधिक लोगों को काटा, शहर में दहशत। चक्रधरपुर शहर व ग्रामीण क्षेत्रों में आवारा कुत्तों का आतंक इस कदर बढ़ गया है कि लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। पिछले 24 घंटे में दो दर्जन से अधिक लोगों को कुत्तों ने काटकर घायल कर दिया है। इसमें ज़्यादातर बच्चों को काटकर घायल कर दिया है, लेकिन नगर परिषद ने इन कुत्तों से लोगों को राहत दिलाने के लिए कोई पहल अब तक नहीं किया है, जिससे लोगों में काफ़ी दहशत है। बताया जाता है कि आवारा कुत्तों से चक्रधरपुर प्रखंड कार्यालय, मेन रोड, थाना रोड, अनुमंडल अस्पताल सहित अन्य मोहल्लों में रहने वाले लोग खासे दहशत में हैं। आवारा कुत्तों के हमले के भय से छोटे बच्चों का बाहर खेलना बंद कर दिया गया है। कई अभिभावक अपने बच्चों को कुत्तों के भय से स्कूल भेजने में भी चिंतित हैं। रांची दुमका एक्सप्रेस, झाड़ग्राम धनबाद और वर्धमान हटिया एक्सप्रेस आज 24 को रहेगी रद्द। दक्षिण पूर्व रेलवे में आद्रा मंडल के बोकारो स्टील सिटी स्टेशन में चलने वाले एफओबी के कार्य के लिए 24 सितंबर को ब्लॉक लिया जाएगा, जिस कारण Dumka Ranchi, Ranchi Dumka express, Jhargram Dhanbad, Dhanbad Jhargram MEMU express, Vardhman Hatia, Hatia Vardhman MEMU express आज 24 सितंबर को रद्द कर दी गई है, जबकि Dhanbad Alleppey express, Patna Ranchi Janshatabdi express, Guwahati Ranchi special express को बदले हुए मार्ग चंद्रपुरा बरकाकाना मोरी होते हुए चलाई जाएगी। सीएम हेमंत के हाईकोर्ट जाने पर बाबूलाल का तंज, बोले इस बात का है डर। झारखंड के बहुचर्चित भूमि घोटाला मामले में शनिवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी के दफ्तर में पेश होना था, लेकिन ईडी दफ्तर जाने के बदले हेमंत सोरेन ने हाईकोर्ट की शरण ली। बता दें कि इसी मामले में सोरेन को ईडी की ओर से ये चौथा समन था। हेमंत सोरेन के इस फैसले पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने तंज किया है। इस बाबत मरांडी ने ट्वीट किया है कि मुख्यमंत्री को गिरफ्तारी का भय सता रहा है, इसलिए वे ईडी का सामना नहीं कर रहे हैं। मरांडी ने आगे कहा है कि मुख्यमंत्री गिरफ्तारी से बचने के लिए हाईकोर्ट की शरण ले रहे हैं, ये उनके अंदर का डर को दर्शाता है। बोकारो में हाथियों के झुंड ने पोटसो में चार घरों को तोड़ा, कई खेतों को रौंदा। प्रखंड के ऊपरघाट पोखरिया के बाद जंगली हाथियों के झुंड ने 23 सितंबर को पोटसो के जंगल में डेरा जमा लिया है। हाथियों के झुंड ने बीते रात क्षेत्र में जमकर उत्पात मचाया और पोटसो में चार घरों समेत कई खेतों में लगी फसल को नष्ट कर दिया। हाथियों के झुंड ने पोटसो निवासी गिरधारी महतो के मुर्गी फार्म हाउस पर हमला कर दिया। इसी क्रम में हाथियों ने गिरधारी के कच्चा मकान सहित बाइक पूरी तरह से तोड़ दिया। वहीं टेको महतो, कूला रविदास, भवानी के खडम सिंह, लालचंद महतो की चार दीवारी को तोड़कर फसल को रौंद दिया। इसी दौरान हाथियों ने भवानी निवासी डालूराम महतो, सालुक महतो व परमेश्वर महतो की धान के खेत को पूरी तरह से नष्ट कर दिया। वहीं धानेश्वर महतो की अरहर व बादाम की खेत को भी रौंद दिया। इससे पोटसो के अलावा सुहरी, भवानी, अरगामो, खरपीटो, अहारडी, ताराटाण आदि गांवों के ग्रामीण में दहशत है।
पलामू में पुलिस ने विफल की डकैतों की योजना, पिस्टल व गोली समेत पांच सड़क लुटेरे गिरफ्तार। जिले की रामगढ़ और चैनपुर थाना पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई कर डकैती की योजना को विफल करते हुए इसमें शामिल पांच लुटेरों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से तीन देसी कट्टा, 315 बोर की पांच जिंदा गोली, एक मोबाइल फोन, एक फोल्डेड चाकू और एक अस्तूरा बरामद किया है। शनिवार को चैनपुर थाना में पत्रकारों को जानकारी देते हुए डीएसपी सुरजीत कुमार ने बताया है कि पुलिस की तत्परता से डकैती की योजना को विफल कर पांच लुटेरों को गिरफ्तार किया गया है। इनमें से एक नाबालिग भी शामिल है। हादसे ने छीनी मासूम से मां, बच्चे को शौच कराने जा रही थी, मिट्टी की दीवार गिरने पर दबकर मौत। गढ़वा के बिशुनपुरा प्रखंड के पिपरी खुर्द गांव निवासी कुंवर पासवान की तीस वर्षीय पत्नी रीसा देवी की मौत हो गई। रीसा शनिवार की सुबह घर की मिट्टी दीवार गिरने से उसमें दब गई, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। घटना के दौरान रीसा देवी के साथ उसकी पाँच साल की बेटी माही कुमारी भी थी। गनीमत रही कि बेटी बाल बाल बच गई। जानकारी के अनुसार रीसा देवी अपनी बच्ची को शौच कराने के लिए गली से जा रही थी। इसी दौरान घर की मिट्टी की दीवार अचानक से भरभरा कर उस पर गिर पड़ी। दीवार गिरने की आवाज़ सुनकर आसपास के लोग घर से निकले तो पाया कि रीसा मिट्टी के नीचे दबी हुई है। ग्रामीणों ने उसे मिट्टी हटाकर निकाला तथा प्राथमिक उपचार के लिए तत्काल बिशुनपुरा ले गए। जो है रिसा की गंभीर स्थिति को देखते हुए उसके स्वजन सदर अस्पताल ले जा रहे थे। सदर अस्पताल ले जाने के दौरान रास्ते में ही उसकी मौत हो गई। दुमका में अवैध विदेशी शराब फैक्ट्री का भांडाफोड़, नकली शराब बरामद। जरमुंडी थाना क्षेत्र के जोगधारा कैरी गांव में चल रही अवैध विदेशी शराब फैक्ट्री का शनिवार को उत्पाद विभाग ने उद्भेदन किया। इसके साथ ही तेरह कार्टून नकली शराब व नकली शराब बनाने में इस्तेमाल में आने वाले रैपर, ढक्कन जो है पंच करने वाली मशीन को जब्त कर लिया गया है। छापेमारी के दौरान घर में दो सिंटैक्स की टंकी में तैयार नकली शराब को भी नष्ट कर दी गई। उत्पाद अधीक्षक प्रीति नंदन भगत की उपस्थिति में उत्पाद अवर निरीक्षक कुमार राहुल ने बताया कि जरमुंडी थाना क्षेत्र के जोगधारा कैरी गांव में विदेशी नकली शराब बनाने की गुप्त सूचना मिली थी। अधीक्षक के निर्देश पर कुमार राहुल के नेतृत्व में जरमुंडी पुलिस के सहयोग से टीम ने नकली शराब फैक्ट्री में छापेमारी की। बंद घर का ताला तोड़कर छानबीन की तो अंदर भारी मात्रा में नकली विदेशी शराब की बोतल पाई गई। जब्त नकली शराब में जो है मैकडोवेल्स और जो इम्पीरियल ब्लू जैसे ब्रांड के रैपर लगे हुए हैं। छानबीन के दौरान कमरे के अंदर दो जो है सिंटैक्स की टंकी में बना हुआ करीब 2000 लीटर नकली शराब जो है पाई गई है। नकली शराब के कारोबार में संलिप्त लोगों की तलाश की जा रही है। फिलहाल सभी लोग फरार हैं। रामगढ़ के ब्रह्मपुत्रा फैक्ट्री में कार्यरत मजदूर की गिरने से हुई मौत, प्रबंधन ने तीन लाख सत्तर हजार मुआवजा और आश्रित को नौकरी देने का किया ऐलान। गोला थाना क्षेत्र के कमता गांव स्थित ब्रह्मपुत्रा मेटालिक्स लिमिटेड फैक्ट्री में कार्यरत एक मजदूर की मौत शुक्रवार को देर शाम को गिरने से हो गई। मृतक की पहचान जांगी निवासी साधु चरण भोक्ता 45 वर्षीय के रूप में की गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार साधु चरण भोक्ता वेल्डिंग का कार्य करने के क्रम में अचानक गिर गया, जिससे कंपनी प्रबंधन के द्वारा उसे इलाज हेतु गोला के एक अस्पताल में ले जाया गया, जहां से उसे बेहतर इलाज हेतु रामगढ़ रेफर कर दिया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। ग्रामीणों ने उसके आश्रित को नौकरी एवं मुआवजा देने की मांग की। शनिवार को ग्रामीणों सहित मृतक के परिजन और कंपनी प्रबंधन के बीच थाना प्रभारी गोला की उपस्थिति में समझौता हुआ। समझौते के तहत मृतक द्वारा कार्यरत ब्रह्मपुत्रा मेटालिक्स लिमिटेड के श्याम एंटरप्राइजेज के द्वारा तीन किस्तों में तीन लाख सत्तर हजार रुपये का भुगतान मृतक की पत्नी को किया जाना है, जिसकी पहली किस्त के रूप में शनिवार को सत्तर हजार रुपये का नकद भुगतान मृतक की पत्नी को किया गया। दूसरे किस्त का भुगतान चौबीस सितंबर को पचास हजार रुपये के रूप में और शेष तीसरे किस्त के रूप में ढाई लाख का भुगतान पाँच अक्टूबर को किया जाएगा। मृतक का पुत्र के नाबालिग होने के कारण फिलहाल नौकरी मृतक के छोटे भाई भानु प्रकाश भोक्ता को दिया जाएगा तथा जो ही मृतक का पुत्र 18 वर्ष का होगा ये नौकरी उसे दे दी जाएगी। झारखंड के शिशुपाल वध का समय आ गया। निशिकांत के एक ट्वीट पर मचा बवाल। जेएमएम ने कहा, इशारों में नहीं साफ कहें, कहना क्या चाहते हैं। इस कलयुग में झारखंड के शिशुपाल वध का समय आ गया है। निशिकांत दुबे का यह ट्वीट वायरल हो रहा है। सांसद इशारा किस तरफ कर रहे हैं यह साफ नहीं है, लेकिन चर्चा तेज है कि निशिकांत दुबे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ संकेत कर रहे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को शनिवार को ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया था। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पूछताछ के लिए नहीं पहुंचे और हाईकोर्ट का रुख किया है। इस ट्वीट को लेकर जेएमएम ने भी स्पष्ट टिप्पणी नहीं की है। पार्टी के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि इनकी भाषा इतनी खराब हो गई है कि इस पर टिप्पणी करना बेकार है। सांसद है, कम से कम भाषा की मर्यादा तो उन्हें रखनी चाहिए। अगर निशिकांत दुबे कुछ कहना चाहते हैं तो इशारों में क्यों कह रहे हैं, साफ साफ कहें कि वह कहना क्या चाहते हैं। निशिकांत दुबे के इस ट्वीट पर भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने भी जो किसी तरह की टिप्पणी से इनकार करते हुए कहा है कि मामला हमारी पार्टी का नहीं है। सांसद निशिकांत दुबे ने ट्वीट किया है। अब इस ट्वीट के मायने क्या है, उनका इशारा किस तरफ है, या तो वही बता सकते हैं। इस मामले में निशिकांत दुबे किसी भी तरह की टिप्पणी नहीं करना चाहते। जेएमएम ने विनोद बिहारी महतो के संघर्षों को किया याद। जिला समिति की बैठक में दी गई श्रद्धांजलि। झामो ने शनिवार को विनोद बिहारी महतो जयंती के अवसर पर उनको याद किया और श्रद्धा सुमन अर्पित किया। इस मौके पर पार्टी के केंद्रीय महासचिव विनोद कुमार पांडे की अध्यक्षता में रांची के हरमू स्थित पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में एक आयोजन हुआ। साथ ही रामगढ़ एवं लातेहार जिला समिति की विस्तारित बैठक भी हुई, जिसमें जिला अंतर्गत केंद्रीय समिति के सभी सदस्य, जिला समिति के सभी पदाधिकारी, संगठन के जिला अध्यक्ष एवं सचिव सहित पार्टी के अन्य सदस्य शामिल हुए। बैठक का शुभारंभ स्वर्गीय विनोद बिहारी महतो के छायाचित्र पर माल्यार्पण और झारखंड के लिए किए गए उनके संघर्षों की स्मृति से किया गया।
चैम्बर चुनाव आज रविवार को, दोनों गुटों ने कसी कमर। Federation of Jharkhand chamber of commerce and industries की चुनाव रविवार को है। इसे लेकर सारी तैयारियां पूरी की गई है। बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में आज सुबह नौ बजे से मतदान प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। बता दें कि चुनाव की घोषणा के बाद से ही प्रत्याशियों में पोस्टर वार देखने को मिला। टीम शैलेंद्र तथा टीम किशोर सहित छह निर्दलीय प्रत्याशी मैदान में हैं। सभी के अपने अपने दावे हैं। धनबाद के जीटी रोड पर वाहनों से डीजल चोरी करने वाले दो बदमाशों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, पिस्टल और गोली बरामद। जीटी रोड पर वाहनों से डीजल चोरी करने वाले दो बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। दोनों की गिरफ्तारी बीती रात बरवाअड्डा थाना क्षेत्र अंतर्गत जोड़ा पीपल के पास से हुई है। शनिवार को सिटी एसपी अजीत कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि बीती रात वरीय पुलिस अधीक्षक को सूचना मिली थी कि बरवाअड्डा थाना क्षेत्र में अपराध की मानसा के साथ कुछ अपराधी घूम रहे हैं। एसएसपी के निर्देशानुसार छापेमारी की गई, जहां से दो व्यक्ति स्विफ्ट डिजायर में थे। पुलिस को देख भागने की फिराक में थे, जिन्हें पुलिस द्वारा उन्हें खदेड़ कर पकड़ा गया। साथ ही कार को भी जब्त कर लिया गया। रांची सदर अस्पताल में बड़ी लापरवाही, इमरजेंसी वार्ड में एक बेड पर दो मरीजों का चल रहा इलाज। झारखंड की राजधानी रांची सहित पूरे राज्य में इन दिनों dengu, चिकनगुनिया और मलेरिया के साथ साथ बरसात में होने वाले वायरल फीवर और अन्य बीमारियों के मरीज बढ़े हैं। ऐसे में अस्पतालों में भी इन बीमारियों की संख्या में भी तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। मरीजों की बढ़ती संख्या और संसाधनों की कमी की आड़ में रांची सदर अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में लापरवाही का दृश्य सामने आया है। सदर अस्पताल के पंद्रह बेडेड इमरजेंसी वार्ड में अलग अलग बीमारियों की शिकायत के साथ भर्ती हुए दो मरीजों का इलाज एक ही बेड पर लिटाकर किया जा रहा है। इससे जहां नर्सों और मेडिकल स्टाफ द्वारा मरीजों के इलाज में चूक होने का खतरा है, वहीं इसके साथ साथ संक्रमण फैलने का भी डर है। सदर अस्पताल की इमरजेंसी में एक ही बेड पर इलाज कराने को मजबूर नेहा परवीन कहती है कि जब वह भर्ती हुई तब सिस्टर ने कहा कि एक ही बेड पर एडजस्ट करने को कहा। उन्होंने कहा कि एक छोटे से बेड पर दो दो मरीजों का इलाज किया जा रहा है। ऐसे में बेड से गिरने के साथ ही अन्य संक्रमण का भी खतरा रहता है, लेकिन वह क्या करे। रामगढ़ में आसू पार्टी जिला कार्यालय में मनी स्वर्गीय विनोद बिहारी महतो का सौवीं जयंती। आसू पार्टी जिला कार्यालय में नगर परिषद कमेटी द्वारा नगर परिषद उपाध्यक्ष मनोज कुमार महतो के नेतृत्व में झारखंड पितामह स्वर्गीय विनोद बिहारी महतो का सौवां जयंती मनाया गया। आसू पार्टी के सभी कार्यकर्ता विनोद बाबू की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर उनकी राह पर चलने का संकल्प लिया। इस मौके पर मनोज कुमार महतो ने बताया है कि विनोद बिहारी महतो की अलग झारखंड राज्य गठन में बड़ी भूमिका रही है। वे राज्य में भीष्म पितामह थे। समाज में अशिक्षित लोगों को शिक्षित और संघर्षशील बनाने के लिए पढ़ो और लड़ो का नारा दिया था। वह हमेशा शिक्षा के लिए लड़ते थे। आज विनोद बाबू के अधूरे सपनों को पूरा करने के लिए एक संकल्प लेने की जरूरत है।
गिरिडीह में जल सहिया संघ की हुई बैठक, हेमंत सरकार पर जताई नाराजगी। गिरिडीह जल सहिया संघ की बैठक शनिवार को हुआ। तीन सूत्री मांगों को लेकर हुए इस बैठक में जल सहियाओं ने हेमंत सरकार और पीएचडी के पदाधिकारियों के प्रति नाराजगी जाहिर किया। इस दौरान बैठक में कर्मचारी नेता अशोक सिंह, रघुनंदन विश्वकर्मा, संघ की अध्यक्ष दिव्या देवी, सरिता देवी, सितारा परवीन भी शामिल हुई। बैठक में जो है मौजूद कर्मचारी नेताओं ने कहा कि हेमंत सरकार अब अपने ही वादे से मुकर रही है, क्योंकि जल सहियाओं को उनका अधिकार नहीं मिल रहा है। ऐसे में जल सहिया संघ ने फैसला लिया है कि पहले डीसी को तीन सूत्री मांग का स्मारक पत्र सौंपा जाएगा, जिसमें पूर्व के रघुवर सरकार द्वारा एक हजार भुगतान के बाद भी सहियाओं को अब तक नहीं दिया गया और इसी बकाये को हेमंत सरकार तुरंत भुगतान करे। कर्मचारी नेताओं ने मांग करते हुए कहा है कि पंचायत आवंटन की सूची तुरंत उपलब्ध कराया जाए और पंचायत योजना में कार्य के अनुरूप कार्य का भुगतान करने की मांग शामिल रही। कर्मचारी नेताओं ने कहा कि डीसी को मांग पत्र देने के बाद अगर पहल नहीं किया गया तो जल सहियाएं पहले चरण में तीन अक्टूबर को पीएचईडी कार्यालय का घेराव करते हुए थाली बजाएगी। इसके बाद दूसरे चरण में नवंबर माह में प्रखंड स्तर पर धरना दिया जाएगा, जबकि दिसंबर माह में ही जो है डीसी के समक्ष धरना दिया जाएगा। बोकारो में कोयला चोरों के विरुद्ध छापेमारी, जारंगडीह कांटा घर में खान प्रबंधक ने किया भारी मात्रा में कोयला बरामद, दो बाइक जब्त। खबर है बोकारो की, जहां बोकारो थर्मल थाना क्षेत्र में सीसीएल कथारा क्षेत्र के जारंगडीह कांटा घर में खुलेआम कोयले की चोरी हो रही है। कोयला चोर दिन में भी ट्रकों से कोयला उतारकर बोरे में भरकर मोटरसाइकिल से ले जा रहे हैं। इसके लिए सीसीएल के सुरक्षा विभाग और सीसीएल स्थानीय पुलिस को जिम्मेदार मानती है। जारंगडीह खुली खदान के खान प्रबंधक बाल गोविंद नायक ने शनिवार को कांटाघर के समक्ष सीसीएल के सुरक्षा कर्मियों के साथ पहुंचकर भारी मात्रा में कोयला बरामद करते हुए दो मोटरसाइकिल को जब्त किया है। यह छापेमारी स्थानीय पुलिस की मदद से की गई है। झारखंड में मनाया गया करम पर्व, राष्ट्रीय स्तर पर छुट्टी की हुई मांग, सरकार को भेजी गई रिपोर्ट। सांस्कृतिक कार्य निदेशालय, पर्यटन, कला संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग झारखंड सरकार के सहयोग से कोल्हान विश्वविद्यालय के जनजाति एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग द्वारा विश्वविद्यालय सभागार में करम पर्व पूर्व संध्या समारोह का आयोजन किया गया। समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के मंत्री जोबा मांझी, कोल्हान विश्वविद्यालय के कुलपति शाह, प्रमंडलीय आयुक्त कोल्हान मनोज कुमार ने कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलित एवं कोल्हान विश्वविद्यालय के कुलगीत के साथ किया। इस मौके पर जोबा मांझी ने कहा है कि करम पर्व जो है प्राकृतिक और मनुष्य के बीच के रिश्ते का एक बेजोड़ नमूना है। कांके फायरिंग मामले में home secretary active, Ranchi DC और एसएसपी से मांगी रिपोर्ट, आरोपी पर कई मामले लंबित। राजधानी रांची के कांके चौक में हुई फायरिंग मामले में होम सेक्रेटरी अविनाश कुमार ने संज्ञान में लिया है। इस मामले को लेकर उन्होंने रांची के उपायुक्त और वरीय पुलिस अधीक्षक से रिपोर्ट मांगी है। प्राप्त जानकारी के अनुसार होम सेक्रेटरी की ओर से पूछा गया है कि इस गोलीबारी के प्रमुख आरोपी चितरंजन पर वहां के थाने में कई मामले लंबित हैं।
वह उस इलाके का जाना माना जमीन माफिया है। ऐसे में आरोपी पर लंबित मामले होने के बाद भी कार्रवाई करने की जरूरत है। गृह विभाग के सूत्रों की माने तो सचिव अविनाश कुमार ने कहा है कि कांके फायरिंग मामले में घटना में संबंधित अभियुक्तों के खिलाफ सीआरपीसी 107 के तहत कार्रवाई शुरू करने के अतिरिक्त कोई और कार्रवाई नहीं की गई है। उन्होंने कहा है कि इस घटना को लेकर जो निर्देश पूर्व में दिए गए हैं उसका अनुपालन करते हुए और इस तरह की घटना फिर से ना हो, इसे लेकर रिपोर्ट उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें।